Hello friends, welcome back to my channel breakfast to dinner. Guys, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक शरबत रेसिपी। जी हाँ, जामुन का शरबत। बहुत ही रिफ़्रेशिंग है, बहुत ही टेस्टी है। अचानक से अगर गेस्ट आ जाए तो इस ड्रिंक को आप तुरंत ही सर्व कर सकते हो। ऐसा ही कुछ ट्रिक लेके मैंने ये वीडियो बनाया है, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा वीडियो को। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाते हैं इसको।
I'm going, going, going crazy. I'm going, going.
तो जामुन का शरबत बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पाव जामुन ले लिया है, जिसको अच्छे से धो लिया है मैंने। अभी मैं इसको कट कर लूँगी। ये देखिए, इस तरह से इसका जितना सॉफ्ट पार्ट है उसको कट करके अलग कर देना है। और ये देखिए, बीज को ऐसे निकाल लेना है। ये देखिए, मैंने सारे जामुन को कट कर लिया है। अभी मैं इसको डालूँगी एक ब्लेंडिंग जार में, पूरा इसमें डाल दूँगी। एक बार आप घर पे ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही रिफ़्रेशिंग है, इस गर्मी के लिए तो बहुत ही अच्छा है। तो अभी मैं इसमें डाल रही हूँ कुछ पुदीने की पत्ते, हाफ लेमन जूस, नमक स्वाद अनुसार, और ये मैं डाल रही हूँ हाफ टी स्पून रोस्टेड जीरा पाउडर, और मैं डाल रही हूँ ब्राउन शुगर, 4 चम्मच मैं ब्राउन शुगर डाल रही हूँ। आप अपने स्वाद के अनुसार डालोगे, जितना आपको मीठा पसंद है उस हिसाब से। और अभी इसमें मैं पानी ऐड नहीं करूँगी बिल्कुल भी। इसको एक स्मूथ पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। ये देखिए, इसका स्मूथ पेस्ट बन के तैयार हो चुका है और आप कलर देखो, बिल्कुल नेचुरल कलर है। अभी मैं इसको एक बोल में डाल दूँगी। ये जो जामुन का पल्प है, इसको आप फ्रिज में 2 से 3 दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हो, बिल्कुल फ्रेश रहता है। तो इसी से मैं अभी शरबत बनाऊंगी। तो शरबत बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक ग्लास, और ये जो पल्प बना के तैयार कर लिया है मैंने, ये देखिए कितना गाढ़ा है। तो इसमें से मैं 3 से 4 चम्मच ग्लास में डाल दूंगी। और अभी मैं डालूंगी पानी, ठंडा पानी डाल सकते हो आप। और डालूंगी कुछ आइस क्यूब्स। तो डाल दिया मैंने 4-5 आइस क्यूब्स और इसको एक बार मिला दूंगी और ये शरबत हमारा बनके रेडी हो चुका है। तो देख लिया ना आपने कितना सिंपल रेसिपी है।
और इस पल्प को आप फ्रिज में रख दो, जब आपको मन करे आप बना के इसको पी सकते हो। बहुत ही रिफ्रेशिंग है। थोड़ा सा मैं डेकोरेट कर रही हूँ, एक लेमन का एक स्लाइस और पुदीना पत्ता और एक स्ट्रॉ डाल के मैंने इसको डेकोरेट किया है। इससे दिखने में भी अच्छा लगता है और पीने में तो अच्छा है ही। ये देखिए क्या कलर आया है। तो गाइस, कैसा लगा मेरा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और bell icon को दबाना ना भूलें ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।